गोवा सिख जूद देहे वलंटियर पूरे गोवीच लोकडाउन दी वज़नाड परिशान लोगका दी मदद वीच लंगर पचाउन तो लैके हार लोड वन दी मदद लै दिन रात लगे ने इस इंसला पिछले क्रीब एक महीने तो जारी है इस दी शुरुआत दोसो लोकाणू रोजाना खाना पंचाउन नल होई फिर सिंसला अजया शुरू होया के आज ओहो गोवा विच जिदरे भी लोग खाने तो मैरूम हन उनना तक गोवा सिख यूथ दे वलंटियर खाना है हन गोवा दे मीडिया विच उनना वलो नभाई जा रही सा सिवा दे चर्चे हन सिख न्यूज एक्स्प्रेशनार कास्ट और ते गलकार दियां गोवा सिख विलंटियर दे केने कि सादा मकसद है कोई भी इंसान पुखाना सोंवें इसली दिन रात इस कोशिच विच लग छवड नॉर्थ हुर्ен दे करहा हैं पूरा दे चि नौर्थ हूरा दे चिपिविव नहं पासे हुआ यंच्वरा ते लोग फथ hmासे हुमध हुए जी हो गभर करने हैं नूल गाह 18 संट्रा ज़ैंक करने हैं मैंचेस ते असनॉराय गंडंयम ते जि़ हाज जिए हुम बत वाग भी डिया में सद्काइपनिया निशंचते डिया अज़ पांडिया कोवर कारें बीजी ऐखी जिनना वागी जिनना वागी पडी है जोसन विज़ए रही आपिया बगग ने ता हुआ कि लोग कुछ थी इन लोग जनें लोगाने पता लग्या पहला मौका नहीं है गोवा सिख यूथ जदों में कोई मसीबत या कुदरती आफ़त आउंदी है लोग का दी मदद वास्ते इसे शिदत नाल अगे आउंदा रहा है इह मामारीदा दौर है सो कोशिश एही है के हर इंसान तक मदद पहुंचाई जावे यह चार साल पहले यहां पे गोवा में यह संस्ता शुरू की थी गोवा सिख यूथ के नाम से तो हम लोग यह कभी कुछ भी ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हम लोग हमेशा हाजी रहते हैं काम करने के लिए हमको गोवा गोवर्मन्ट की जहां से भी इंस्ट्रेक्शन मिल रही है जहां भी कोई नीडी परसन है वहां लोग पोच रहे हैं अगर कोई आगे आपे हमारी हल्प करना चाहे हमको ग्रोसरी जो भी होता है वो आप हमको सपोर्ट कर सकते हैं गोवा दा देहाडी दर मजदूर तब का जिस दे इस लॉकडाउन दा सिद्धा असर पे है उस तक के मदद सिद्धी उना दे करां तक पहुंचाई जा रही है इस इस अग्राइटिट तो ट्वासिक यूथ फॉ एर गवर्या सीच यूथ बाता चाहे है अगान देहा बड़ा स्थ कितले क्तूर देवाव दिस न्च पता हुड़गा को ग्रोशरी जाम देवा के वोवाव दोटवे जार इनल देवार्विर्स headed by Karan Singh and Sartaj Gill and also Mr. Jasbir Singh उनको में अपना blessings, I wanna bless them और उसको उनको मेरा grateful thanks that they have stepped in when we had a problem and it was difficult for us to solve it and it was difficult for us to accommodate all these hungry people I want to thank you and God bless you, God bless your families because you are a part of the fabric of Goa and you are painting a very beautiful picture in Goa and you have revived the Goan ethos which used to be feed first, eat later so thank you again and God bless you from Hello everyone, this is Rama Kangunkar, I would like to thank Goa Sikh youth for a wonderful job which they have done during the time of lockdown they were serving approximately more than 4000 people in a day I was very happy to be a part of this group it reminded me about our ancestors 30 years or 40 years before where Goans was very ready to help in fact and that reminded me back again the old days of Goa and I will initially wish to just hear about the Sikh community all over nationwide that whenever there is a problem they are the first community who is to come out and help but today they have proved Goans in fact and I would like to thank our Sikh brothers for working day and night for serving the people around Goa it is also one more thing which message which I would like to give is no matter which part of the country we belong to but this is the time where humanity exists and I feel that in a place like Goa we have to learn lot of things and lot of different communities have come together to support each other that that's what that was one of the plus point and that was one of the best thing what has happened in Goa thank you so much Goa Sikh youth for your lovely contribution for your lovely contribution for Goa thank you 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 कि अविचार केलो कि तेंका एवरीडे जाओन प्रवाइट कर पाचे अशे मुड़नानी यह कामान आमका मनिंदर सिंह एंटेंची टीम जे गुवा सीक युटाचे लोग जाओनासा तेंचाने आमका खुब हेल्प केले एवरीडे ते जाओन रानों अंगासर घ्योनेता अनी आमका में आमका मैं लेबरां तसे आगाध अजू बाजू छावारा तले लोगी जो पा घेता ते जाओन जोन जोन ते जाओन जोन डोन थीएंची दोन आउनासे देए तैनका नवी सब्सकिश्डा घ्चे जाओन जाओन अनी अपने प्रेशी बरोबर बुर्वार दुनिया दे कोने कोने विच्च सिख पाई चारे वलों इसे शिदतना सिवा नवाई जा रही है लोकानी बावड़ी जा रही है गोविच सिख पाई चारे दे गिंती बेशक काट है पर वड़ा दिल दखाऊं देया पूरे गोविच आपनी सिवा पावना ना लोकाना दिल जित रहे ने ग्लोब अडवाईज ओवर सिद एजुकेशन ते इमिगरेशन कंपनी हागी है सानू पैंती साल दा एक्सपीरियंस है असी बच्चेया नू अना दे प्रोग्राम सेलेक्शन ते स्कॉलर्शिप्स विच हेल्प करने है असी बच्चेया नू अब टू फिफ्टी लाग तक स्कॉलर्शिप्स लेगे देतीया हूई याने असी बच्चेया दे वीजा एलो आर्स एसोपीच हेल्प करने हा ते पोस्ट लेंडिंग सर्विसेस विच एरपोर्ट पेकप ते उना दी टेंपरेरी एकमोडेशन दा इंतजाम भी करने हा